नमस्कार में ओप्रिया आज 27 अप्रील चली जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिहार के क्रिशी मंत्री प्रेम को बार ने अररया डी एओ मनुझ कुमार को प्रमोशन दिये जाने की खबर को गलत बताये हैं जिसके तहट उन्होंने की जाज को प्रभावित करने से बचाने के लिए मनुझ कुमार का अत्बादा किया गया है उन्होंने साफतोर पर कहा कि पुलिस जांच में पाए गया सभी लोगों का निलंबर और जांच जरूर होगा दरसर अररया में होमगार जवान के साथ हुए वाक्या के बाद सवालों के घेरे में अररया जिला क्रिशी पदाधिकारी को उप निदेशक का पद देते हुए उनका स्थानांदरन क्रिशे विभाग के पटना सित प्रसेक्शन का रियाले में किया गया है जिसके बाद क्रिशी पदा अधिकारी के खिलाफ सक्त से सक्त कदम उठाने के बजाए उनके प्रमोशन देने पर राजनी थी तेज हो गई है मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने अधिकारियों को COVID-19 की चेन को रोकने का दिया आदेश से कॉंटार्ट चीन की पहचान करके सैंपल लेकर उनकी जाच करवाने का देश जारी किया गया है इसके साथ ही सभी होट्सपोट इलाके को पूरी तरीके से सानिटाइज करने की बाद भी कही गई है बंद में बेरोजगार हुए लोगों को हुनर्बंद बनाने का जिम्मा लिया बिहार सरकार के उद्योग विभागने COVID-19 के कारण हुए लोकटाउन के बीच बिहार के उद्योग विभागने वैसे लोग जो बिहार में बंद की वज़े से बेरोजगार हो गए हैं फिर वैसे अबरवासी बिहारी जो दूसरे राचियों से बिहार पहुँच चुके हैं उनके लिए रोजगार के अफसर के साथ हुनर्मंद बनाने का नया तरीका निकाला है जिसके तहट एक मीडिया हाउस से बाचीट के दौरान बिहार के उद्योग मंतरी श्याम रजग ने अपने विभाग को इस बारे में जानकारी देते वी यह बताया है कि हमारी कोशिश है कि कोरोना से प्रभावित सभी लोग बंद के इस माहोर में बेरोजगार हैं एसे लोग जिन्हें कला के छेत्र में रूची है उन्हें अब तक ना तो कोई सही फोरम मिल पाया है और ना ही सही ट्रेनिंग इसलिए अब ऐसे लोगों को चिन्हत कर उन्हें रोजगार दिया जाए खबरों की माने तो आज होने वाली एहम बैठा के बाद उद्योग जग जबरों की माने तो भारतिय जंता पार्टी से जुड़े 70 साल से अधिक उम्रवाले कई वरिष्ट नेताओं को फोन कर प्रधारमती नरेद्र मोदी ने उनसे बाद चीत की है जिसकी जानकारी पूर्वमंत्री और पट्टा विश्विद्याले के प्रफेसर सुखता पांड होने के बाद सामने आई है आपको बता दे 25 मार्ट से दिल्ली के बिहार भवन में तीन हेलप लाइन नंबर जारी किये गए थे साथी कंट्रोल रूम की विवस्था भी की गई थे जिसका मकसद बिहार के बाहर देश के किसी भी हिसे में फसे प्रवासी मजदूरों का मौसम विभाग ने बिहार के कई जिलों में बारिश होने का लगाया अनुमान बीदे दिन राजहानी पटना समेथ बिहार के कई जिलों में बारिश होई थी जिसके बाद मौसम विभाग ने एक बार फिर से अपना पूर्वा नुमान जारी करते वे आने वाले 39 तक बिहार में फिर से बारिश होनी की संभावना जताई है मौसम विभाग के माने तो उतर बिहार के पश्चिमी और दक्षिनी हिस्से पर सर्कल बने से बारिश होनी की संभावना बढ़ गई है महीं बीते दिन पट्था में सुभह चार बजे के कई इलाकों में तेज हवा के साथ बारि सामने आई है जिसके तहट बीटे दिन बिहार में कुल मिलाकर 11 मरीज के ठीक होने की खबर सामने आई है जिसके बाद बिहार में ठीक होने वालों का कुल आंकड़ा 56 पर पहुँचके है जिसकी जानकारी बिहार के स्वास्थ मंतरी मंगल पांडे ने दी है उन्होंने बताया क की बिहार के लिए यह सुखत समाचार प्राप्त हुआ है सुबह में कोरोना के 11 प्रभावत व्यक्ति स्वस्थ हो गए हैं महीं बिहार में लगातार बढ़र कोविद-19 के मामलों की बात करें तो बरतमान समय में मुंगेर बिहार का हॉट्सपॉर्ट जिला बन चुका है जहां दिन अस्पताल पहुची पूर्णिया की युवति की ट्रावल हिस्ट्री साउधी अरब से निकली है हाला कि उस युवति ने सीधे-सीधे तोर पर चिकित्सकों को अपनी ट्रावल हिस्ट्री के बारे में नहीं बताया था जब डॉक्टरों को शक हुआ तब जाकर उस परतमान समय में पूरी दुनिया की परिशानी का सबब बना हुआ है वहीं बिहार में भी लगातार इसके मामले सामने आ रहे है वहीं इसी बीच आरा के एक युवक के ठीक होने की खबर सामने आई है खबरों की मारे तो मातर एक हफ़ते के अंदर इस युवक ने COVID-19 को हरा दिया है वहीं ठीक होने के बाद अस्पताल से भी छुट्टी दे दी गई है खबरों की मारे तो युवक 19 अपरेल को पॉजिटिव पाई गया था वहीं या हाली में कानपूर से भोजपूर वाटर होते वे बिहार के अंदर पहुंचा था IGIMS और RMRI में लगेगी ऑटमाटिक मशीन IGIMS और RMRI में जल्थी ऑटमाटिक मशीन लगाने की पहल को तेज किया ज़ार है जिससे कि अब राज़ में कोरोना जाच में और तेजी होने की उमीद जदाई ज़ार ही है जिसकी जानकारी देते वे स्वास्त समंत्री मंगल पांडे ने कहा है कि कोविड-19 से केंद्र और राज़ सरकार मजबूती से सामना कर रही है स्वास्ते विभाग कोरोना के रोख थाम और उपचार में दिन राध जुटा हुआ है वहीं अब IGI MS और RMRI में सिंगापुर से खरीदी के आटमाटिक RNA एक्स्ट्रा चार्ज मशीन आने से राज़ की जाच के सुविधा और तेज हो जाएगी बिहार में कोरोना की चपेट में ज्यादतर बाहर से आने वाले लोग बिहार में कोरोना की संक्रमन का ट्रेंड बदल रहा है क्योंकि अब यहां पर बैसे लोग COVID-19 पॉजिटिव पाई जा रहे हैं जो लॉकडाउन के अबधी में बाहर से आए हैं बिहार के कई जिलों में हुई वारिश ने अन्य समस्याओं के अलावा बारह लोगों की जान जाने की खबर सामने आई है तो आकाशे बिजली की वज़े से 12 लोग अपनी जान गवा चुके हैं जिस पर मुखे मतर नितीश कुमार ने अपनी संबेदना व्यक्त की है वहीं जान गवाने वालों की आश्रितों को 4,000,000,000 रुपे की सहायता देने का भी ऐलान जारी की है जिसके तहत मुखे मतर नितीश कुमार ने बताया कि आकाशे बिजली की तीवरता काफी अधिकती हाला की बंद के माहौल में लोग घरों में थी इसलिए इसे प्रभावित होने वालों की सख्या कम मेली है बंद के कारण तीर थयात्री नहीं पहुच पा रहे है पिंडदान करने पुरे देश में जिसके बाद सिर्फ 15 समाच के लोग ही आ जा सकते है आपको बता दे कई धार्मिक शास्त्र में हर दिन यहां धाम में एक पिंड और एक मुंड जरूरी बताएगे हाला कि बंद के कारण यात्रियों का आना जाना बंद हो चुका है और यह प्रथा भी कुछ समय के लिए रुख चुकी है पपु यादर ने मुख्यमंदर नितीश कुमार को लिया आड़े हाथ नेता प्रतिपक्ष देजस्वी यादर के बाद जना अधिकार पार्टी के रास्ट्रे अधेक्ष पपु यादर ने मुख्यमंदर नितीश कुमार को आड़े हाथ हो लेते विया कहा है कि मुख्यमंत्र निदीश कुमार जी को ना च्छातरों की कोई चिंता है ना ही मसदूरों की कोई चिंता है सरकार की माने तो भारी संख्या में लोगों का एक जगह पर जमा होना बंद के नियमों का सक्त रूप से उलंगन होगा इसके साथ ही बिहार सरकार ने यह भी साफ कर दिया है कि बैंकों के बाहर जमा होने के बजायर राजिमे कारेरत 6728 पोस्ट ओफिस और 10,050 पोस्ट मैं के विशाल नेटवर्क इंडिया पोस्ट पेमिंट बैंक के जरीए अपने गाओं के दर्वाजे पर ही राहत पैकेज की र खर्च होने की कही गई बात सूचना जन संपर्क विभाग के सचिफ अनुपम कुमार ने वीडियो कॉन्फरेंसिक के माधियम से सरकार के कियेगे कामों को लेकर जानकारी दिये जिसके तहत उन्होंने बताया है कि बिहार से बाहर फसे लोगों और राजियों के अने जरूर की राशी खर्च की जा चुगी है मुख्यमद्री नितीशकुमार ने वेंटीलेटर और अन्यक किट उपलप्त करवाने का जारी किया अदेश इसके लिए सरकार की तरफ से पैसी की कोई कमी नहीं होगी अभी भी कोरोना उन्मूलन कोश में काफी राशी मौजूद है। बुद्धी महायगी करवाये हैं जिसके बाद उन्होंने बिहार के बाहरी चात्रों और मजदूरों की घर वापसी के रिए सरकार से अनुरोत किया है। इसलिए सरकार से अपील है कि सभी सिक्षक संख के साथ वारता कर एक स्थाई निदान का विकल्प त्यार किया जाए। तेजस्वी आदव ने सरकार पर कसा तंच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं सरकार पर तंच कसने का। कि मुख्यमंदिर नितिश कुमार जी को मजदूरों की कोई चिंता नहीं है। कि मुख्यमंदिर नितिश कुमार को 12 लाख मजदूर जोकी एक महीने से बिहार के भार फसे हैं उनकी कोई चिंता नहीं है। वहीं सरकार के बार-बार आगरह करने के बावजूद सरकार हमारी बातों का अंसुला कर रही है। कोविड-19 की इस परिक्षा में सभी नागरिक एक साथ सामला कर रहें। इतना ही ने उन्होंने यह भी कहा है कि भारत में कोरोना की परिक्षा से जनता सहीमाईनों में जूज रही है। हम भागे शाली है कि आज पूरा देश और देश का हर नागरिक एक साथ इस मुकाबले के लिए खड़ा है। रालोसपा प्रमुख उपेंदर कुश्वाह ने लोगों की बीच जाकर मांगी भीख। करने का काम करेंगे। रवी किशन के लावा बीते दिन राश्री स्वाइन सेवक संग ने अपने कार्याले में हवन करवाया था। भारती टीम के पूर्फ क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर ने हाली में अपने शीर्ष पांच ओल्राउंडर के नाम बताएं। जिसमें उन्होंने कपिल देव का नाम लिया है। कपिल देव के बाद सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान के बरत्मान प्रिधान मंतरी इम्रान खान का नाम लिया है। इसके बाद उन्होंने न्यूजिलान के सर रिचर्ड हेडली इंगलान के इयान बॉथम और मैकलम मार्शल का नाम लिया है। को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगें मगर समय के आभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें हमकल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो जलिए बढ़ते हैं आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार हैं आपके अनुसार 3 माई की लोगडाउन के आदेश के बाद सरकार को किन चीजों को फिलहाल बंद रखने की ज़रूरत है। आपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले और अगर आपे वीडियो हमारा फेस्बूप प शेयर करें धन्यवाद